नमस्कार, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा norms for affiliation by cbse। यदि आप एक private school चलाते हैं तो cbse से आप कैसे affiliation ले सकते हैं, इसके बारे में मैं एक टॉपिक पर बात करूंगा, डिटेल में नहीं, एक टॉपिक पर खाली, और वो टॉपिक है सोसाइटी से संबंधित। प्रैक्टिकली क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या रूल्स लिखे हुए हैं, ये क्या है, ये सारी बातें मैं आपको डिस्कस करूंगा, बताऊंगा कि इन नियमों की कैसे धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और हमारी सरकारें कैसे शांति से चुपचाप इन बातों को देख रही हैं, और cbse भी शायद बहुत आराम से सब जानते हुए भी इन बातों पर आंखें बंद करे बैठा है। देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं कि भारत में प्राइवेट शिक्षण संस्थाएं खोलने के लिए या तो ट्रस्ट होना चाहिए, एक ट्रस्ट जो है वो private college, school, medical college, university चला सकता है, या एक सोसाइटी होनी चाहिए। कोई प्राइवेट आदमी, प्राइवेट कंपनी, ठीक है, लिमिटेड कंपनी स्कूल, यूनिवर्सिटी वगैरह नहीं चला सकती। क्या चला सकते हैं? सोसाइटी या ट्रस्ट। अब सोसाइटी और ट्रस्ट का जो उद्देश्य होता है वो होता है नो प्रॉफिट नो लॉस पर काम करना, समाज सेवा के लिए। क्या वर्ड अप्लाई किया मैंने? समाज सेवा के लिए काम करना। कोई भी आदमी कुछ मेंबर लेकर अपने क्षेत्र में जो सोसाइटी रजिस्ट्रार होता है वहां पर एक सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन करा सकता है। सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन कराने के बाद affiliation की प्रक्रिया शुरू होती है। अब सोसाइटी रजिस्टर कैसे होती है वो एक अलग चैप्टर है, लेकिन यहां पर बता सकता हूं कि जो भी सोसाइटी रजिस्ट्रार होते हैं वो एक सोसाइटी को रजिस्टर करते हैं। सोसाइटी में कुछ पदाधिकारी होते हैं और कुछ मेंबर होते हैं जो सोसाइटी का कार्यभार संभालते हैं। उसी के अंदर में क्या होता है, एक प्राइवेट संस्था काम करती है। वो स्कूल हो सकता है, यूनिवर्सिटी हो सकती है, कॉलेज, कुछ भी हो सकता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जितनी भी प्राइवेट शिक्षण संस्था हैं उनको चलाने के लिए उस सोसाइटी में कोई पारिवारिक सदस्य नहीं होना चाहिए। मैं क्या कह रहा हूं कि उस सोसाइटी में कोई पारिवारिक सदस्य नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने एक सोसाइटी बनाई, उस सोसाइटी में मैं हूं, मेरी वाइफ है, मेरे बच्चे हैं, सोसाइटी में जो भी लोग हैं, जो भी पदाधिकारी सदस्य हैं, वो सभी पारिवारिक लोग हैं, तो इस तरह की सोसाइटी को cbse affiliation नहीं दे सकती। ये cbse के बाईलॉज में बहुत स्पष्ट तौर से लिखा हुआ है। देखिए नॉर्म्स ऑफ affiliation, आप चाहें तो वेबसाइट पर जाके इस बात को देख सकते हो। ये चैप्टर टू है, चैप्टर टू में आ जाइए आप, ठीक है। चैप्टर टू में two point three point two पर यहां पर लिखा हुआ है कि जो सोसाइटी रजिस्टर हो रही है अंडर लॉ, वो जो है उसमें फैमिली मेंबर नहीं होने चाहिए और वो सिंगल पर्सन के कंट्रोल में नहीं होनी चाहिए। ऐसा cbse के बाई लॉज में बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है। इस लिखने के बाद भी अधिकतर private school में जो सोसाइटी काम कर रही हैं या जिन सोसाइटी के अंदर private school काम कर रहे हैं, वो सोसाइटियों में अधिकतर में फैमिली मेंबर हैं, सोसाइटी में फैमिली मेंबर हैं। उसके बाद भी cbse उन स्कूलों को affiliation दे देता है। कहने का मतलब है स्कूल चलाने की परमिशन दे देता है कि आप स्कूल चलाइए। जब एक सोसाइटी में सभी पारिवारिक सदस्य होंगे तो उसकी जो बैलेंस शीट बनती है, जो एक सीए बैलेंस शीट बनाता है, ठीक है, तो उस पर कोई ऑब्जेक्शन करने वाला नहीं होता है कि पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ खर्च हो रहा है, ठीक है, कहाँ पर खर्च होना चाहिए, कितना पेमेंट होना चाहिए, इस पर किसी का कोई ध्यान नहीं होता है, क्योंकि सभी लोग एक ही परिवार के हैं। इसका मतलब है कि उन्होंने जो स्कूल चलाया या स्कूल चलाने की प्लानिंग करी, वो किस लिए करी? केवल प्रॉफिट कमाने के लिए। सोसाइटी का उद्देश्य क्या था? सोसाइटी का उद्देश्य ये होता है कि सोसाइटी जो है बिना लॉस, बिना प्रॉफिट के समाज हित में काम करेगी। क्या आपके आसपास चलने वाले स्कूल बिना प्रॉफिट के, बिना अपने लाभ के काम कर रहे हैं? क्या वो अपने स्टूडेंटों के साथ भला कर रहे हैं? क्या वहां पर पढ़ाने वाले टीचर के साथ वो भला कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं। आज के समय में शिक्षा उन हाथों में चली गई है जिन हाथों में कभी फैक्ट्री हुआ करती थी, जिन हाथों में कभी राजनीति की जाती थी जिसके द्वारा, या आज के समय में वो लोग शिक्षा क्षेत्र में आ रहे हैं जो ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाना चाहते हैं। जो कभी रियल एस्टेट में हुआ करते थे वो आज के समय में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी वगैरह खोल रहे हैं। विश्वास करिए यही स्थिति रही, ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक इस समाज के लिए हो सकती है और आप देख रहे हैं हो भी रही है।
यदि आप जरा से जागरूक पर्सन हैं तो आप एक बार जरूर आरटीआई लगाकर अपने क्षेत्र में जहां पर आपके बच्चे पढ़ रहे हैं या जहां पर आप पढ़ा रहे हैं वहां पर देखिए कि आपका स्कूल जिस सोसाइटी के अंडर काम कर रहा है उसमें आने वाले जो उस सोसाइटी में जो लोग हैं वो कौन-कौन हैं। आप ये आरटीआई से संबंधित रजिस्ट्रार जो है आपके वहाँ से आरटीआई के थ्रू इसकी सूचना ले सकते हैं और वो आपको सूचना परफेक्ट तरीके से देंगे। यदि आपको लगता है कि उसमें सभी पारिवारिक सदस्य हैं तो इसकी शिकायत निश्चित cbse से करिए। वहाँ पर शिकायतों की सुनवाई नहीं हो रही है, लेकिन जब शिकायतें बहुत ज़्यादा जाएंगी, बहुत ज़्यादा कंप्लेंट होंगी, तो निश्चित है कुछ सरकार हो सकता है इस बारे में कुछ सोचे, लेकिन सरकार तभी सोचेंगी जब आप लोग जागरूक हों। यदि आप लोग आंख बंद करके बैठे रहे तो सरकार भी यही चाह रही है कि आप लोग आंख बंद करके बैठें, क्योंकि मेन उद्देश्य सरकार का होना चाहिए कि वो शिक्षा, स्वास्थ्य, ठीक है, अपने नागरिकों निःशुल्क दे, पर ऐसा हो नहीं रहा है। सरकारों ने अपनी आंखें बंद इसलिए कर रखी हैं क्योंकि उनको यदि यहाँ पर कुछ कार्रवाई करने की कोशिश करी, ठीक है, तो पब्लिक उनसे ये पूछेगी कि आप क्या कर रहे हो, और इसका शायद उनके पास कोई जवाब नहीं हुआ, क्योंकि उनके संसाधनों में उनके जो कॉलेज हैं सरकारी, उनमें सही तरह से काम नहीं हो रहा है या वो सही तरह से काम करा नहीं पा रहे हैं। ठीक है, मैं चाहता हूं कि आप लोग आरटीआई लगाकर अपने संबंधित स्कूलों की ज़रूर पता करें कि उस सोसाइटी में आने वाले जो मेंबर हैं वो पारिवारिक हैं या नहीं हैं। यदि वो पारिवारिक हैं तो इसकी शिकायत ज़रूर आप cbse से करें। आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें और खुश रहें। Thank you very much. Thank you.